ये कोई साधन साधारण खिलौना नहीं है। इसको कहते हैं लाफिंग बुद्धा, अर्थात हंसता हुआ बुद्धा की मूर्ति है। जैसे अपने हिंदू शास्त्र, वास्तुशास्त्र में जो है तो कितने ही प्रकार की चीज़ें हैं जो हम सौभाग्य बढ़ाती है हमारे। कछुआ है, मेटलिक स्फटिक के ये श्री यंत्र हुए आदि अनेक कछुए वगैरह हुए। इसी तरह से चीनी फैंगशुई में भी कई प्रकार की चीज़ें हैं जो हमारे सौभाग्य को बढ़ाती है। जैसे छेद वाले कॉइन्स, ड्रैगन, तीन टांगे वाले मेंढक, लाफिंग बुद्धा इत्यादि। इसी मूर्ति जो आप देख रहे हैं अपने मकान में ज़रूर रखें आप, और ये क्रय करके लाएं। किसी भी समय फैंगशुई की दुकान से आप ला सकते हैं और ये अपने अनायास सब काम बनते रहते हैं इसको रखने से, और पॉजिटिव वातावरण रखती है ये हमेशा। अब ये मिलती कहाँ पर है? मिल ये फैंगशुई की दुकान से या और पूजन वाले की दुकान से या <clears throat> इसको आप ला सकते हैं। ये होनी चाहिए गोल्डन कलर में, और ये सेरेमिक या चीनी मिट्टी की बनी हुई होनी चाहिए। मेटेलिक कम काम करती है इसमें। और इसको रखना है मुख्य दरवाजे के अंदर राइट हैंड की तरफ, बाहर की ओर इसका मुँह रहना चाहिए। ये हमेशा नेगेटिव ऊर्जा को वो बाहर फेंकती है और पॉजिटिव ऊर्जा को अंदर लाती है। और ये प्रतिष्ठानों में, कार्यालयों में, आ, या अपने परिवार में, अपने भवन में रख सकते हैं आप इसको। और रखते समय इसके इसके नीचे एक दस का सिक्का या पाँच का सिक्का ज़रूर रखें, और पीले कपड़े पर और लाल कपड़े पर इस, इसको बिठा में। और ये टीवी, फ्रिज, कूलर पर न रखें। ये आत्मविश्वास को बढ़ाती है, सर्व मनोकामनाओं की पूर्ति करती है, आर्थिक हानि से बचाव करती है, पूरे परिवार के सदस्यों के लिए कवच का काम करती है, यकीन मानिए आप। और निर्णय शक्ति को बढ़ाती है। कोई जादू टोना वगैरह कोई करता है तो वो कोई असर नहीं कर सकता है। कोई संकट की सूचना पहले से ही दे देती है। ब्लैक मैजिक को इससे बचाती है अपने को, आत्मविश्वास पैदा करती है। किचन, बेडरूम, बाथरूम वगैरह ये संडास के आसपास में इसको नहीं बैठाना चाहिए। ये लक्ष्मी का आवक बढ़ाती है, स्वादपूर्ण वातावरण रखती है अपने परिवार में, और स्वास्थ्य अच्छा रखती है सबका। हर प्रकार के स्वप्न हमारे साकार करती है, सौभाग्य में वृद्धि करती है। और इसकी एक सप्ताह में एक बार ज़रूर इसकी सफाई करनी चाहिए। और जब भी कोई भी परिवार का सदस्य कोई मांगलिक काम के लिए बाहर जाए तो इसके पेट पर दो तीन बार अंगुली ज़रूर घुमा करके जावे, निश्चित रूप से उसका आगे काम बन जाएगा। तो आप ज़रूर ये मूर्ति लाइए और अपने परिवार में रखिए मुख्य दरवाजे पर। धन्यवाद।